Good morning kids. How are you? I hope you are fit and fine. Welcome back my child. बच्चों, अब तक हमने Gandhiji के विषय में पढ़ा, उनके बारे में जाना और Gandhiji श्रवण पितृभक्त नामक पुस्तक खरीद कर लाए जो उन्हें बहुत अच्छी लगी थी। बच्चों, उन दिनों तस्वीर किसमें ले देखा करते थे लोग?
बाइस्कोप।
बाइस्कोप में। Right answer. और श्रवण कुमार अपने माता पिता को किसमें बैठा कर ले गए थे?
बंगी में।
क्यों बैठा कर ले गए थे? हमने कहानी सुन।
क्योंकि उनके माता पिता अंधे थे।
अंधे थे। और Gandhiji किसकी तरह बनना चाहते थे?
श्रवण कुमार की तरह।
श्रवण कुमार की तरह। तो बच्चों, आइए अब हम आगे पढ़ते हैं। अब Gandhiji अपने विषय में बता रहे हैं। मैंने सत्यवादी हरिश्चंद्र नाटक भी देखा था। बार बार उसे देखने की इच्छा होती। हरिश्चंद्र के सपने आते। बच्चों, जब आप कोई कार्टून देखते हैं तो उसे बार बार देखने का मन करता है ना?
Yes ma'am.
उसी तरह Gandhiji का भी मन नाटक देखने का बार बार करता था। बार बार मेरे मन में यह बात उठती थी कि सभी हरिश्चंद्र की तरह सत्यवादी क्यों ना बने। बच्चों, यह सब हमें कौन बता रहा है अपने बारे में?
Mahatma Gandhi ji.
Mahatma Gandhi ji. Right answer. यही बात मन में बैठ गई, चाहे हरिश्चंद्र की भांति कष्ट उठाना पड़े पर सत्य को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। क्या सत्य छोड़ना चाहिए बच्चों?
No ma'am.
हमें सदा सत्य बोलना चाहिए। मैंने पुस्तकों में पढ़ा था कि खुली हवा में घूमना स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। यह बात मुझे अच्छी लगी और तभी से मैंने सैर करने की आदत डाल ली। इससे मेरा शरीर मजबूत हो गया। बच्चों, सुबह सैर करने से क्या होता है?
शरीर मजबूत होता है।
और क्या होता है?
मैम, हम लोग स्वस्थ रहते हैं।
स्वस्थ रहते हैं। Good, right answer. बच्चों, क्या आपको पता है सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र कौन थे?
No ma'am.
तो हम बताते हैं, आप ध्यानपूर्वक सुनिएगा। सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र एक बहुत बड़े राजा थे। वे सदा सत्य बोलते थे और बहुत बड़े दानी थे। एक बार विश्वामित्र जी उनकी परीक्षा लेने के लिए उनके सपने में आए और उनका पूरा राज्य मांग लिया। राजा हरिश्चंद्र इतने बड़े दानी थे कि उन्होंने सपने में ही अपना राज्य दान कर दिया। सुबह जब दरबार में राजा बैठे तो विश्वामित्र एक साधु का रूप धारण करके दरबार में आए और राजा से भिक्षा मांगने लगे। राजा ने राजकोष से कुछ सोने चांदी मंगवाए और साधु को दान देने लगे। तब साधु दान लेने से इनकार कर दिया। तब साधु विश्वामित्र के रूप में आए और बोले, महाराज, यह सब कुछ आपने पहले ही दान कर दिया है, अब आप इसमें से कुछ भी दान नहीं कर सकते हैं। तब राजा हरिश्चंद्र अपनी पत्नी और पुत्र रोहिताश्व को एक साहूकार के हाथ बेच दिया। हरिश्चंद्र की पत्नी का नाम तारावती था और पुत्र का नाम रोहिताश्व था। बच्चों, हरिश्चंद्र की पत्नी का क्या नाम था बताइए? तारावती। उन्होंने उन्हें एक साहूकार के हाथ बेच दिया और स्वयं एक शमशान घाट पर नौकरी करने लगे। जो पैसे मिले उन्होंने वह महात्मा को दान दे दिया। राजा हरिश्चंद्र शमशान पर शव जलाने का काम करते थे। शव जलाने के लिए वह कर वसूली करते थे। उनकी पत्नी साहूकार के घर बर्तन मांजने का काम करती थी। एक दिन उनका पुत्र खेल रहा था, तभी उसे एक काले सांप ने काट लिया और मर गया। तारावती अपने पुत्र को गोद में उठाकर शमशान गई। उसी समय राजा हरिश्चंद्र वहां पर थे। उन्होंने अपनी पत्नी से भी कर मांगा। तब तारावती ने रोते हुए कहा, मेरे पास आपको देने के लिए कुछ भी नहीं है। फिर भी हरिश्चंद्र नहीं माने, वो कर मांग रहे थे। तब तारावती ने रोते हुए उनसे कहा, मेरे पास आपको देने के लिए कुछ भी नहीं है। फिर भी हरिश्चंद्र नहीं माने। तब तारावती ने अपने पुत्र को जमीन पर लिटाकर अपनी साड़ी का आंचल फाड़ा। तभी उसी समय वहां पर विश्वामित्र और अन्य देवता प्रकट हुए और उन्होंने रोहिताश्व को जीवित कर दिया और उन्होंने कहा, महाराज, मैं आपकी परीक्षा ले रहा था। इस धरती पर आपके इतना दानी और सत्यवादी दूसरा कोई नहीं है। तब से लेकर आज तक राजा हरिश्चंद्र दानी और सत्यवादी के नाम से जाने जाते हैं। तो बच्चों, इस कहानी से हमको क्या शिक्षा मिली? हमें सदा
सत्य।
सत्य बोलना चाहिए, हमें झूठ
नहीं बोलना चाहिए।
गुड। तो बच्चों, क्या आप झूठ बोलोगे?
नो मैम.
इस प्रकार विश्वामित्र ने सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र का राज्य उन्हें वापस लौटा दिया। अभ्यास कार्य। बच्चों, अब आपको दिए गए चित्र की सहायता से खाली स्थान भरना है। हमारे राष्ट्रपिता हैं, हमारा राष्ट्रीय फूल है, हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, हमारा राष्ट्रीय पशु है, हमारा राष्ट्रीय फल है। बच्चों, हमारे राष्ट्रपिता कौन है?
Mahatma Gandhiji.
उसी प्रकार हमारा राष्ट्रीय फूल क्या है?
कमल.
आपको इसे अपने उत्तर पुस्तिका में लिखना है। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय। Thank you.